स्टॉक मार्केट में एक नई कंपनी का IPO खुलने वाला है जिसका कंपनी का नाम है ESAF Small Finance Bank. So ये जो Bank है स्मॉल फाइनेंस Bank है, इसका IPO खुलने वाला है तीन नवंबर से सात नवंबर के बीच में। ये डिटेल्स IPO की डिटेल्स हैं छोटी सी। साठ रुपये का कंपनी ने प्राइस रखा है और यहाँ पे टू फिफ्टी का लॉट साइज है एंड यहाँ पर जो स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो जाएगा ये सोलह नवंबर के आसपास में हो जाएगा। अब ये क्या है, ये एक छोटा Bank है, ठीक है। जैसे अपने India के अंदर में काफ़ी टाइप के बैंक्स होते हैं, जैसे कमर्शियल Bank हो गया, सेंट्रल Bank हो गया। अगर हम थोड़ा सा एक बार पहले बैंकिंग स्ट्रक्चर को जान लेते हैं थोड़ा सा, तो यहाँ पर बेसिकली देखा जाए तो ये देखो आपके सामने लिस्ट दिख रही होगी, central bank, cooperative bank, commercial bank. तो सेंट्रल Bank तो हो गया अपना India का आरबीआई, जो सारी बैंकों का बाप है, ठीक है। उसके बाद में कोऑपरेटिव बैंक्स हो गए, ये होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट्स के अंडर में खुलते हैं, जैसे कि विलेजेस में कोऑपरेटिव छोटे मोटे loans बांटने के लिए किसानों को rural एरिया में या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे loans बांटने के लिए खुलते हैं, तो वो हो गए कोऑपरेटिव बैंक्स। उसके बाद में कमर्शियल बैंक्स जो कि हमने देखते हैं अपने ये एसबीआई हो गया, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, जो प्राइवेट के गवर्नमेंट के, तो ये कमर्शियल बैंक्स आते हैं। उसके बाद में रीजनल बैंक्स आते हैं, रीजनल rural बैंक्स, जो कि एक रीजन के लिए ही बेस्ड होते हैं, वो कि अगेन गाँव वाँव के लिए होते हैं, ठीक है। लोकल एरिया बैंक्स, ये बिल्कुल ही मतलब एक कम्युनिटी के लिए बेस्ड एक कुछ बैंक्स होते हैं जो कि कम्युनिटी बेस्ड होते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं। और स्पेशलाइज्ड बैंक्स होते हैं, इनको जैसे सिडबी का नाम सुना होगा आपने, नाबार्ड का नाम सुना होगा, तो एक पर्टिकुलर एक स्पेशल पर्पस के लिए बैंक्स क्रिएट किए जाते हैं। वो ना पैसे लेने का काम करते हैं, वो पर्टिकुलर एक पर्पस के लिए ही पैसे देते हैं और कई बार कुछ केसेस में लेते भी हैं, बट एक अलग तरीका होता है उनका, ठीक है। अगले हो गए स्मॉल फाइनेंस बैंक्स, जिसकी आज हम लोग बात करें। ये छोटे बैंक्स होते हैं, इनको बाद में अगर ये बड़े हो जाते हैं या फिर उनकी जो ढंग से चलते हैं तो फिर उनको इनको फुल फ्लेज कमर्शियल बैंक्स की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। ये वैसे तो कमर्शियल बैंक्स की कैटेगरी में आते हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक्स भी, बट ये अभी नए होते हैं, नया नया आरबीआई लाइसेंस देती है, तो पहले यही लाइसेंस देती है स्मॉल फाइनेंस Bank का, उसके बाद में फिर इसको कमर्शियल लाइसेंस मतलब पूरे लेवल के ऊपर में कर देती है। अब इसमें और इसमें फ़र्क इतना ही है कि यहाँ पर जो डिपॉजिट मतलब लेने की जो लिमिट है वो उस पर तो कोई लिमिट है नहीं, हर कितना डिपॉजिट ले सकते हैं नॉर्मल बैंक्स की तरह, बट जो लोन पे पैसा देना होता है वो आरबीआई कंडीशन सेट करती रहती है कि आप एक बंदे को कितना पैसा दे सकते हो, एक लिमिट होती है पर्टिकुलरली। और इनका जो मेन जो टारगेट ग्रुप होता है वो छोटे जो होते हैं, जैसे अर्निंग्स करने वाले, छोटे मोटे अर्निंग्स करने वाले, छोटे MSME loans टाइप के छोटे मोटे loans देने के लिए। अगला होता है पेमेंट्स Bank, जैसे आपने एयरटेल पेमेंट्स Bank का नाम सुना होगा इस टाइप से, तो इनका ये जो डिपॉजिट होते हैं पेमेंट्स Bank वाले, ये एक लाख से ज़्यादा का डिपॉजिट ले नहीं सकते और बात बाकी ये लोन वोन दे नहीं सकते, ठीक है। और बाकी इनको जो कार्ड्स वगैरह इशू करने की परमिशन होती है वो भी पेमेंट्स Bank को नहीं होती, बाकी सबको होती है, जैसे स्मॉल फाइनेंस Bank को, कोऑपरेटिव सॉरी कमर्शियल बैंक्स को, इनको होती है, ठीक है। बाकी ये कंडीशंस जो है आरबीआई सेट करती रहती है टाइम टू टाइम, अलग अलग चेंजेस करती रहती है, ठीक है। तो ये बेसिक फ़र्क है अपने बैंक्स के अंदर में। सो अपने जो आज बात करें ये स्मॉल फाइनेंस Bank की है, जो कि आगे चल के फुल फ्लेज Bank बन सकती है, जिस तरीके से उसकी कंडीशंस चलती हैं उसके हिसाब से आरबीआई डिसाइड करता है। सो ये जो Bank, ये जो Bank है ये अपने स्टॉक मार्केट से जो पैसा उठाना चाह रही है वो जो वैल्यू है वो लगाई है तीन हज़ार सत्तासी करोड़ रुपए की वैल्यू के ऊपर में पैसा उठाना चाह रही है। और कितने पैसे उठा रही है, वो उठा रही है तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए तो कंपनी के पास में जाने वाले हैं, मतलब इस छोटी Bank के पास में जाने वाले हैं। बाकी जो इस Bank में ऑलरेडी इन्वेस्टेड लोग हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, जो प्रमोटर्स हैं कंपनी के, जो Bank के, वो 72 करोड़ वर्थ ऑफ शेयर्स अपने बेचने वाले हैं यहाँ पर।
अब अगर वहाँ पर देखा जाए कि कौन बेच रहे हैं, तो एक तो ESAF financial holdings private limited, ये एक कंपनी है जो कि होल्डिंग कंपनी है जो कि इस बैंक को होल्ड करती है। सो ये जो मेन प्रमोटर है ये बेचेगा कुछ अमाउंट ऑफ शेयर्स। बाद में पीएनबी मेट लाइफ जो कि लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है पीएनबी वाली, वो बेचेगी, और बजाज अलायंस लाइफ इंश्योरेंस वाले वो खुद बेचेंगे। जो इन्होंने पैसे लगाए हुए हैं चालीस के भाव पर, इनको वो हाथ आए हुए पैसे, और ये साठ के भाव पर निकालने वाले हैं। तो पूरे शेयर्स नहीं निकाल रहे हैं, कुछ कुछ अमाउंट ऑफ शेयर्स निकाल रहे हैं, ज़्यादा नहीं निकाल रहे। सो पूरा भरोसा लेके बैठे हुए बैंक के अंदर में। और IPO से पहले जो प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग थी वो लगभग लगभग यहाँ पर अगर हम लोग देख लेते हैं, अगर यहाँ पे 74 परसेंट के आसपास में थी, जो कि IPO के बाद में 62 परसेंट के आसपास में रह जाने वाले, जो कि अच्छी खासी रह जाने वाली है। प्रमोटर्स की बात करें हम लोग, ठीक है, कि बैंक्स के अंदर में कोई भी अपना राज मतलब जो रुतबा होता है, कोई भी प्रमोटर बैंक है अगर किसी प्रमोटर के पास में, किन्हीं लोगों के पास में, तो वो बैंक की जो होल्डिंग होती है उसको इतने आसानी से जाने देते नहीं, क्योंकि ये सबसे बड़ा प्रॉफिट कमाने वाला धंधा है बैंक वाला, इसको कोई नहीं खोना चाहता। सो मोस्टली यहाँ पर सारे के सारे जो जिनके पास में भी इसके शेयर्स होते हैं वो कंटिन्यू रखते हैं रखते हैं वहाँ पर। सेकंड, अगर यहाँ पर देखा जाए बैंक अब किस तरीके से हम इसके अंदर में अप्लाई करें या नहीं करें, तो उसका अगर पहले GMP देख लेते हैं। सबसे पहले तो GMP यहाँ पर चल रहा है अपने हिसाब से लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास ऊपर चल रहा है। सो यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट अप की साइड में चल रहा है। सेकंड, अगर नॉर्मल बैंक है तो ये जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है नॉर्मल बैंकिंग का जो काम होता है वही करती हैं, लोन मतलब डिपॉजिट लेना और लोन पे पैसे देना। तो नॉर्मली ये पूरे जिस तरीके से बैंक को चलना चाहिए वैसे ही काम कर रहे हैं। मैंने रिपोर्ट पढ़ ली है एंड उसमें मेरे को कोई नज़र आया नहीं दिक्कत। और बाकी हम लोग क्या कर सकते हैं, लगाना कि नहीं लगाना उसका अंदाज़ा हम इससे लगा सकते हैं। अगर बेसिक आइडिया दूँ आपको तो ये लोग जो आईसीआईसीआई वाले ये लेके आए हैं तो ज़्यादा जूस छोड़ा नहीं इन्होंने। दूसरी चीज़ पंद्रह परसेंट का GMP चल रहा है तो कुछ खास वो भी नहीं चल रहा है। सेकंड, इसको तो जो कॉम्पिटिटर्स हैं इनके, क्योंकि मार्केट में जो इसी स्मॉल फाइनेंस बैंक के जो कोई कॉम्पिटिटर्स हैं उनको मार्केट ने क्या वैल्यू दे रखी है और वो किस हिसाब से अर्निंग कर रहे हैं, उसके साथ में अगर थोड़ा सा हम कंपेयर करके देख लेंगे तो हमें बेसिक आइडिया ये भी मिल जाएगा कि अगर IPO मिल भी जाता है या फिर IPO के बाद में नहीं भी मिलता है तो IPO के बाद में भी हम इसको किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक है, ठीक है, अभी थोड़े दिन पहले आया था, शायद कब आया था ये, अगर यहाँ पे ध्यान पे देखें तो ये आया था ट्वेंटी फोर जुलाई ट्वेंटी थ्री को, मतलब अभी तकरीबन तीन चार महीने पहले आया था, जो कि फिफ्टी वन के फोर्टी एट, फिफ्टी वन के आसपास में आया था। आज के दिन भी वही चल रहा है, काफ़ी इसका मतलब साठ रुपये के आसपास में जाके आया ऊपर में, ठीक है। तो अब ये किस तरीके से कमाई कर रहा है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो बैंक है जो कि IPO लेके आया ESAF Bank, इसकी लेटेस्ट अर्निंग के हिसाब से देखा जाए तो ये थर्टी मतलब three thousand one hundred forty one crore की रेवेन्यू के ऊपर में तीन सौ दो करोड़ रुपए कमा रहा है, तो ये टेन परसेंट के आसपास में अर्निंग कमा रहा है जो कि रेवेन्यू के बेसिस के ऊपर में। सो टेन परसेंट का चल रहा है। और इसका जो नेटवर्थ है वो सेवनटीन का है। सो पी पे भी पी बी रेशियो निकाले ताकि कंपेयरिंग करने में आसानी हो। सो पहले पी पी बी रेशियो को कंपेरिजन कर लेते हैं, वो भी IPO के after the listing of the IPO उस बेसिस के ऊपर में। तो यहाँ पे कंपनी जो बैंक है इसके अंदर तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए और आने वाले हैं। तो यहाँ पर जो ये जो नेटवर्थ है इसके अंदर तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए और, और ऐड हो जाएंगे, राइट। तो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो लगभग लगभग इक्कीस करोड़ रुपए, मतलब इक्कीस सौ करोड़ रुपए हो जाएंगे, ट्वेंटी वन हंड्रेड करोड़ रुपीज़ हो जाएगी। तो इसी वैल्यू के बेसिस के ऊपर पीबी रेशियो क्या निकलता है, वन पॉइंट फाइव का। सो जो IPO लेके आए उसका वन पॉइंट फाइव का पीबी रेशियो, उसको हम कंपेयर करके देख लेते हैं एक बार। सो उत्कर्ष बैंक का यहाँ पर एक सेकेंड कैलकुलेट ही कर लेते हैं, पाँच हज़ार करोड़ है, पाँच हज़ार करोड़ की वैल्यू, सो यहाँ पर दो सौ, तो यहाँ पे ढाई का है, सो इसका उत्कर्ष का है टू पॉइंट फाइव का। सो जो IPO लेके आए उसका पीबी रेशियो तो नॉर्मल है, मतलब सस्ता है।
साथ में ही इक्विटा स्मॉल फाइनेंस बैंक का इसका टू का है, सो इससे भी सस्ता मिल रहा है। एंड इसका फोर का है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का, और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो है वो टू पॉइंट फाइव फाइव है, तो सभी से सस्ता है। मतलब पीबी रेशियो तो सबसे बेस्ट है जो कि कॉम्पिटिटर में ऑलरेडी बैठे हुए हैं उनसे। सो मार्केट ने इनको वैल्यू अच्छी खासी दी हुई है जो कि कॉम्पिटिटर में बैठे हुए हैं इनको। अब अगर कमाई के बेसिस पे बात कर लेते हैं एक बार थोड़ा सा कि कमाई किस हिसाब से कर रही है पी रेशियो के बेसिस पर। सो पी रेशियो कैसे निकलेगा कि लेटेस्ट अर्निंग कितनी है, तीन सौ दो करोड़ रुपए, राइट, और वैल्यू निकाल रहा है ये। सो यहाँ पर अपने को मिल गया पी रेशियो टेन का पी रेशियो मिल गया, राइट। और कुछ इंटरेस्ट इंटरेस्ट जो लोन वोन है वो तो पे करेंगे नहीं, क्योंकि बैंक है तो लोन तो लेती रहेगी देती रहेगी, तो क्या ही पे करेगी, ठीक है। तो वो उस, उस लाइन में तो जाने का कोई मतलब ही नहीं है, right. So basic P ratio अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो टेन का पी रेशियो है जो IPO लेके आ रही है, और इनका जो पी रेशियो है वो उत्कर्ष का थर्टीन का है, इसका फोर्टीन का, इसका ट्वेंटी सेवन का, इसका उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस का एट का है। तो यहाँ पे उज्जीवन से थोड़ा नीचे है, बाकी सबसे अच्छा चल रहा है। So P and P B ratio में तो नॉर्मली अच्छा चल रहा है, राइट। अब बेसिकली हम देख लेते हैं कि ये जो कॉम्पिटिटर में जो मार्केट में बैठे हुए हैं इनका अर्निंग्स किस हिसाब से करता है। उज्जीवन का अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे ग्यारह सौ करोड़ की लेटेस्ट अर्निंग है, वो भी चार हज़ार करोड़ के रेवेन्यू के ऊपर में, तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट रेवेन्यू का कमा रहा है। बट यहाँ पर अगर आप एक चीज़ को ध्यान में देंगे तो इसकी जो अर्निंग्स है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक की, वो बड़ी ही गजब तरीके से कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे आ रही है, कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे जा रही है, कभी नेगेटिव में जा रही है। सो भरोसे लायक नहीं है, राइट। तो हम उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस के ऊपर में इतना भरोसा नहीं कर सकते, क्या पता इस साल ग्यारह सौ करोड़ का दिया, अगले साल माइनस ग्यारह सौ करोड़ का दे दिया, राइट। तो इस तरीके से तो बैंकिंग के ऊपर भरोसा नहीं है। एयू स्मॉल फाइनेंस का अगर देखते हैं यहाँ पर तो इसकी जो अर्निंग्स हैं उसको अगर ध्यान से देखते हैं तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही नजर आ रही है, सो स्टेबल है earnings. So AU small finance के बैंक के साथ में हम लोग कंपेयर करके देख सकते हैं। यहाँ पर जो ये कमाई कर रहा है वो आठ सौ, तो यहाँ पे सत्रह अठारह परसेंट की ये नेट प्रॉफिट्स निकाल रहा है अपने रेवेन्यू का, और अपना जो बैंक का जो IPO लेके है वो टेन परसेंट ही निकाल पा रहा है। और उसके मुकाबले जो अपना IPO है वो सस्ता भी आ रहा है, मतलब ये इसका ट्वेंटी सेवन का पी है, अपना जो IPO लेके है उसका टेन का पी है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो हाँ जूस तो है, खरीद सकते हैं, राइट, क्योंकि उसी हिसाब से जितनी अगर कम कमाई कर रहा है तो वैल्यू भी उसने अपनी कम ही लगाई है, right. Equitas small finance bank की अगर बात करते हैं तो ये जो अर्निंग कर रहा है चार हज़ार के करोड़ के रेवेन्यू के ऊपर पाँच सौ करोड़ रुपए कमा रहा है, तो ये लगभग तेरह परसेंट के आसपास में कमा रहा है, बारह तेरह परसेंट, राइट, तेरह परसेंट मान लो, और दस परसेंट अपना बंदा कमा रहा है। और उसके मुकाबले इसकी जो पी रेशियो है वो भी सस्ता है। सो अगेन ज़्यादा कुछ जूस है नहीं इस हिसाब से अगर देखा जाए इसके कंपेरिजन में। उत्कर्ष के साथ में अगर देखते हैं तो यहाँ पर अगर आपको देखने को मिलेगा कि इसने जो रेवेन्यू कमाया है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करोड़ का कमाया है और चार सौ करोड़ का यहाँ पर ये निकाला, तो इसने भी अगेन पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास का नेट प्रॉफिट निकाला है और अपने बंदे ने दस परसेंट निकाला है। उसी हिसाब से इससे सस्ता भी मिल रहा है, राइट। तो बेसिकली अगर कंपैरिजन के हिसाब से देखा जाए तो जो मार्केट में कॉम्पिटिटर्स हैं उनके लेवल से थोड़ा सा ही नीचे अपने को शेयर्स मिल रहा है, इसीलिए GMP पंद्रह परसेंट ही चल रहा है। तो अगर नया IPO है, नई कंपनी है, तो एक बार क्या थोड़ा बूस्ट मिलता है। तो कई बार क्या होती है, अच्छी कंपनी होती है। अब यहाँ पर एक चीज़ को और देख लेते हैं कि इसका जो कहीं फ्लक्चुएटिंग तो नहीं है प्रॉफिट्स। सो इसके अगर देखते हैं यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रहा है कि प्रॉफिट्स इतने ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग भी नहीं है, एक बीच में हिकअप यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बट उसमें भी नेगेटिव नहीं गया। तो बाकी देखा जाए तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही है। इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं बेसिकली कि हाँ IPO थोड़ा बहुत ऊपर खुल सकता है, जूस थोड़ा सा है इसके अंदर में, IPO के अंदर में, राइट। बाकी अगर एक बार को मार्केट पूरा का पूरा ही गिर जाता है तो फिर थोड़ा सा इसको हम लोग को लॉस में देखने को मिल सकता है। बाकी अगर IPO में लगाना हो और आफ्टर अगर वहीं पर लिस्ट हो जाता है जहाँ पर वैल्यू है तो हम इसके अंदर में रह सकते हैं बने हुए, क्योंकि कंपनी अच्छी लग रही है, मतलब सही लग रही है, राइट। सो ये हमारा बेसिक है कि IPO में लगाओ और अगर नीचे भी खुलता है तो होल्ड भी कर सकते हैं। आगे चल के अगर एवरेजिंग करनी है कि नहीं करनी है उसका फिर आगे फ्यूचर में वीडियो बना के कन्वे कर देंगे। So finally that's all from our side and see you tomorrow.